No doubt you will think निसंदे आप सोचते होंगे कि this statement of case confuses reading with study कि जो प्रस्तूत विश्य के संबन्द में यह जो कथन है वो अध्यन के बीच ब्रह्म पैदा कर रहा है confuses मनी ब्रह्म You might say आप कह सकते हैं वेन वी रीड हिस्ट्री जब हम इतियास पढ़ते हैं या फिर फिलोस्पी या फिर दर्सन सास्त्र पढ़ते हैं और साइन्स या फिर विज्ञान पढ़ते हैं दैन वी डू रीड वैरी थ्रोगली तो हम उनके आसानी से पढ़ सकते हैं studying अध्यन कर सकते हैं all the meaning सभी अर्थों को bearing of the text और उनके सब्धार्थों को या आप कह सकते हो उनके बारे में आप अभी प्राय है उनको अच्छी तरह अध्यन कर सकते हो Slowly, धीरे-धीरे and thinking about it सोचते होए इसके बारे में This is a hard study कि यह है एक कठिन अध्यन है But when we read a story लेकिन जब हम एक कहानी पढ़ते हैं और एक पोईम या फिर एक कवीता पढ़ते हैं Out of class के बाहरी गंटों में We read for amusement तो हम इसे एक मनुरेंजन के लिए पढ़ते हैं Amusement and study are two different things मनुरेंजन और अध्यन दो अलग-अलग बस्तुएं है I am not sure मैं पक्का नहीं हूँ कि You all think this तुम इस बारे में सोचते हो But young men generally do think so लेकिन यूर व्यक्ती सामने ते ऐसा ही सोचते है As a matter of fact यही मामला सत्य है कि every book worth reading out to be read is precisely the same way that a scientific book is read कि जो वास्ता में जो लायक पुस्तके हैं वो उसी तरह पढ़ी जाने चाहिए जैसे कि कोई विज्ञान संबंदी पुस्तक पढ़ी जाती है scientific book माने विज्ञान संबंदी Not simply for amusement इसे सामाने ते मनोरिजन के लिए नहीं पढ़ना चाहिए and every book worth reading और जो प्रतेक पुस्तक है उसको पढ़ना प्रतेक पुस्तक को पढ़ना should have the same amount of value जो प्रतेक पटनी पुस्तक का उतना ही महत्व होना चाहिए that a scientific book है जैसा कि एक विज्ञानिक पुस्तक रखती है talk the value उनका जो मुल्य है may be or totally different का ही वो विज्ञान संबंदी होना चाहिए और पून्त बिन बिन होना चाहिए और after all इसके बाद a good book of fiction और romance और poetry की एक अच्छे पुस्तक चाहिए वो fiction कथा साइट पर आधरित हो या फिर romance या प्रेम पर आधरित हो या प्रेम के व्यक्षान पर आधरित हो या फिर कविता पर आधरित हो इजे scientific work वो एक दैग्यानिक करती रगती है इट हैस बिन कंपोज according to the best principle of more than one science बै जो कोई भी पुस्तक हो वो एक सैदान्तिक principle मन सैदान्तिक और वो भी कैसे होते हैं best, stressed विसे सुरूप से जीवन के महान सिद्दान तो पाराधरित होती है बट इस्पेसली according to the principle लेकिन विसे इस रूप से सिद्दान्तों के अनुसार of the great science of life या फिर विज्ञान के जीवन के अनुसार the knowledge of human nature ये मान असुभाव के ज्ञान के अनुसार ही होनी चाहिए अगला देखो the first thing पहली बात तो यह है which a scholar should bear in mind कि किसी भी विद्ध्यार्ती को अपने दिमाग में यह बिठा लेना चाहिए ध्यान रखना चाहिए that a book out not to be read for mere amusement कि एक पुस्तप को हम केवल मनरणन के लिए नहीं पढ़ें half educated person read for amusement जो अर्द सिक्षित लोग होते हैं या व्यक्ती होते हैं केवल मनरणन के लिए पढ़ते हैं are not to be blamed for it जो इसके लिए इन्हें दोसी नहीं मानते they are incapable of appreciating the deeper qualities that belong to a really great literature वे वस्तूत है straight side से जुड़े गंबिर गुणों को पहचानने में क्या होते हैं ऐस समर्थ होते हैं बटे यंग मैन लेकिन एक युवा व्यक्ती जो has passed through a course of university training जो या फिर जिसने विस्विध्याले का अच्छी तरह प्रसिक्षन या पाठ्यक्रम पुरा कर लिया है should discipline himself वो अपने आपका अनुशाशन में रखता है at an early day never to read for mere amusement और आने वाले दिनों में कभी भी वो उसे केवल मनोंजन के लिए नहीं पड़ता है once the habit of discipline has been formed एक तो जो अनुशाशन की जो आदत है वो उसके भी आने को रूप है he will find it वह इसमें ढूंड पाएंगे impossible to read for mere amusement कि एसमभाव है कि हम इसे केवल मनोंजन के लिए पड़ें he will then impatiently throw down any book from which he cannot obtain intellectual food कि एक बात तो हम ये जान लें कि फिर वह ऐसी किसी भी पुस्तक को जिससे उसे बौदिक प्रेड़ना की प्राप्ति नहीं हो सकती ऐसी पुस्तकों को पढ़ना या उसका अध्यन करना उसके लिए ठीक नहीं है कि कोई भी जो पुस्तक है वो अधीरता पूर्वक उच्चिस तरिय भावना को या अच्छी या फिर उसकी बुद्धी को अच्छी नहीं लगती तो वह उसे फैंक देता है बट उन अधर हैंड लेकिन दूसरी तरफ दा हैबिट ओफ रीडिंग और अमिजमेंट की जो पढ़ने की आदत है केवल मनुरंजन के लिए बिकम्स विद थाउजन ओफ प्यूपिल एग्जैक्ली दा सेम काइंड ओफ हैबिट एज वाइन ट्रिंकिंग ओपियम स्मोकिंग मतलब जो लोग मनुरंजन के लिए पढ़ते हैं या हजार लोगों की संक्या है उनमें ऐसे आदत बन चुकी है कि वो इन पुस्तकों को केवल मनुरंजन के लिए पढ़ते हैं तो उनकी आदत ऐसी है जैसे कि सराप पीना या फिर ओपियम स्मोकिंग अफियम का सेवन करना इट इस लाइक ए नार्कोटिक यह एक विस्की भाती है सम्थिंग देट हैल्प कुछ वस्तुएं हैं जो साहता करती है तो पास दा टाइम समय वेतित करने में कुछ ऐसी है जो सपन की अवस्ता को बनाए रखती है कुछ ऐसी चीजे है जो अंत में विचार की संपूर समता को नश्ट कर देती है या सोच की समता को नश्ट कर देती है जो उच्छ तरिये जो भावनाएं है या स्तुरोध है या ज्यान की जो शक्तियां है उनको समाप्त कर देती है या छोड़ देती है तो जो ये पार्ट है वो हम को ये बता रहा है कि इस पार्ट में एक पुस्टक को हम किस प्रकार पढ़ें पुस्टक को ना केवल हम मनाजन के लिए पढ़ें बल्कि उसको एक अच्छी सोच के साथ और साहित को पैचानते हुए एक प्रसिक्शन प्राप्त करते हुए उसके सबदार्तों को समझेए उसके विशे को समझेए और उसको अच्छी तरह एक कहानी और कविता के रूप में पढ़ें ताकि जो पुस्तक के बारे में ज्यान है वो हमें प्राप्त हो सके हमारा ठीक रह सके और हमारी सोस ठीक रह सके इस प्रकार इस पार्ट के अंदर हमें बताया गया है अगली वीडियो डालूँगा मैं नेक्स्ट यह तक पढ़ना और डंग से इसका अधिन करना